Hello students, welcome to chemical science. और बच्चों आज हम synthetic polymer BSc final year का बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। तो छोटा चैप्टर है, कुछ चीज़ें हैं इसमें जो काफ़ी पूछा जाता है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आपको कम पढ़ के ज़्यादा क्वेश्चंस वहाँ पे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ क्वेश्चंस मिल ही जाते हैं इसके वहाँ पर, है ना। तो पढ़ना कम पड़ता है और क्वेश्चंस आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो जाती है, इसलिए ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आज हम इसका इंट्रोडक्शन करते हैं बच्चों। देखो Synthetic Polymers, वैसे आपने एलिमेंट्री क्लासेस मतलब इलेवन ट्वेल्थ ट्वेल्थ में भी आपने पढ़ा है, है ना, पॉलीमर रिएक्शन, पॉलीमराइजेशन प्रोसेस, और ट्वेल्थ में तो पूरा चैप्टर ही था पॉलीमर्स, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, थोड़ा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। देखिए, polymers are higher molecular weight compounds whose structure are, are made up of a large number of simple repeating units, ठीक है। ये बात आपने पहले भी सुनी होगी, ये डेफिनेशन पहले भी पढ़ी होगी। पॉलीमर्स क्या होते हैं? हायर मॉलिक्यूलर वेट कंपाउंड होते हैं जिनके स्ट्रक्चर क्या होते हैं, छोटी-छोटी यूनिट से मिलकर बने होते हैं, ठीक है। छोटी-छोटी यूनिट्स की रिपीटेटिंग या रिपीटेशन से बने होते हैं, है ना। तो उसे कंप्लीट मॉलिक्यूल को हम पॉलीमर्स बोल देते हैं, और जो छोटी स्मॉल रिपीटिंग यूनिट्स हैं उन्हें हम बच्चों क्या बोलते हैं, मोनोमर्स बोलते हैं, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि मोनोमर्स जब पॉलीमराइज होंगे तो क्या बना देंगे, पॉलीमर बना देंगे, ठीक है। देखिए, the repeating units are usually obtained from low molecular weight molecules, ठीक है, known as monomers. Clear. Then the reaction by which monomers are converted into polymers is known as polymerization reaction, ठीक है। तो क्या है वो प्रोसेस जिसमें मोनोमर्स क्या होते हैं, ऐसी रिएक्शन जिसमें मोनोमर्स कन्वर्ट हो जाते हैं पॉलीमर्स में, मतलब आपस में इंटरकनेक्टेड हो जाते हैं, है ना। तो एक बड़ा सा लार्ज मॉलिक्यूल बना लेते हैं, तो उसे क्या बोल देते हैं हम, पॉलीमर, और उस रिएक्शन को हम लोग बोल देते हैं बच्चों पॉलीमराइजेशन रिएक्शन। देखिए ये रही आपकी पॉलीमराइजेशन रिएक्शन। देखिए क्या करना है आपको, एक यहाँ पे मोनोमर्स कौन है बच्चों आपके, देखिए लिख देता हूँ यहाँ पर, this is monomers, ठीक है। और ये मोनोमर्स है और ये क्या है इसके पॉलीमर्स, ठीक है। तो मोनोमर्स में क्या है, आपने इथीन मॉलिक्यूल लिया है, C H two double bond C H two, और आपने रिएक्शन यहाँ पे करी है कौन सी, पॉलीमराइजेशन रिएक्शन, और आपका क्या बन गया देखिए मोनोमर्स। देखो यहाँ पे मोनोमर्स के एन मॉलिक्यूल्स लिए हुए हैं आपने बच्चों, ठीक है, एन। तो ये क्या है, एन छोटी छोटी यूनिट्स हैं, जब ये कनेक्टेड हो जाएंगी तो इस टाइप की यूनिट्स जो हैं एन आपस में इंटरकनेक्टेड हो जाएंगी। मीन्स देखो यहाँ पे मैंने लगा दिया ना होल एन, मतलब ऐसे ही करके ये चलता रहेगा। अगर मैं यहाँ चाहूँ तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, C H two single bond C H two का यहाँ क्या जाएगा अब एन माइनस वन, इसको हटा देंगे अब, है ना। तो इस तरीके चलती रहेगी चेन, फिर एन माइनस टू जब तक आपका सारा एन ना निकल जाए। क्लियर हुआ, ठीक है। तो इसे क्या बोलते हैं बच्चों हम लोग, पॉलीमराइजेशन रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। अब ये पॉलीमराइजेशन रिएक्शन कैसे होती है मैं आपको सब समझाऊंगा इस चैप्टर में।
तो इसी कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं, ठीक है। देखो क्या लिखा है, polymers which are synthesized by from only one kind of monomers are called homopolymers, ठीक है। पूछ सकता है आपसे छोटे क्वेश्चंस में होमोपॉलीमर्स क्या होते हैं। तो ऐसे पॉलीमर्स जिनके जो मोनोमर्स होते हैं सिर्फ वन काइंड ऑफ होते हैं, ठीक है। वन काइंड के होते हैं मीन्स एक ही तरीके के मोनोमर्स होते हैं। जैसे ये मेरा एग्जाम्पल देखो, इसमें सारे मोनोमर हमारे एक ही तरीके से हैं ना, कौन सी हैं, इथीन मॉलिक्यूल्स, ठीक है। तो ये क्या है आपके, कैसे वाले हैं, होमोपॉलीमर्स का एग्जाम्पल है। Then second point, polymers which are prepared from more than one kind of monomers are called copolymers, ठीक है। ऐसे पॉलीमर जिसमें one kind of monomers use होते हैं पॉलीमराइजेशन रिएक्शन में, हम उन्हें बोलते हैं बच्चों कोपॉलीमर्स, ठीक है। देन थर्ड पॉइंट देखिए, polymers are said to be linear, ठीक है, पॉलीमर लीनियर भी हो जाते हैं if the the repeating units are joint together in a chain, ठीक है। चेन का मतलब समझ रहे हो, एक सीधी चेन, एकदम लीनियर पॉलीमर तब बोलेंगे हम जो एकदम सीधी चेन से चिपकते रहेंगे आपस में, मॉलिक्यूल्स कनेक्टेड होते रहेंगे और लंबी चेन बना लेंगे, हम उसे क्या बोल देते हैं, चेन पॉलीमर, ठीक है, या फिर linear polymer. The chain may be branched और joint together by cross link और बोथ, ठीक है। अब देखिए इसको बना के देखते हैं, ये रहा आपका, ये देखिए क्या है, ये लीनियर पॉलीमर है। देखो इसमें सीधे सीधे चेन चल रही है, ये चलते रहेगी आगे, लाइक जिस तरीके से बहुत सारे मॉलिक्यूल्स मिलते रहेंगे आपस में जाते रहेंगे। एक होता है हमारा ब्रांच पॉलीमर। ब्रांच में क्या होता है, ऐसा साइड चेन्स निकली होती हैं, आपको दिखाई पड़ रहा होगा साइड चेन, है ना। तो साइड चेन निकली होती है बच्चे से हम बोलते हैं ब्रांच पॉलीमर। और ये साइड चेन फिर से लीनियर चेन से आपस में कनेक्ट रहती हैं, देखिए कुछ इस तरीके से, तो हम इसे बोलते हैं बच्चों क्रॉस पॉलीमर, ठीक है। दिखाई पड़ रहा ना आपको, दिस इज क्रॉस पॉलीमर। ये क्या है देखो, ऐसे लीनियर पॉलीमर्स हैं बट वो ब्रांच आपस में क्या कर रही है, उन लीनियर पॉलीमर्स को आपस में कनेक्ट कर रही है, तो इन्हें हम बोल देते हैं क्रॉस पॉलीमर। क्लियर हुआ? तो ये बच्चों इसका इंट्रोडक्शन था। तो आपने देखा कैसे कैसे थोड़ा थोड़ा उसकी प्रॉपर्टीज, इसकी डेफिनेशन, रिएक्शन कैसे होती हैं, है ना। देन नेक्स्ट क्लास में अब हम लोग इसका क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं, ठीक है। वहाँ से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में कई बार आए हुए हैं और उसके बाद ये छोटा चैप्टर है, जल्दी ही हमारा ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।